बाहुबले के प्रदर्शित होने के बाद हिंदी फिल्मों के दर्शब भी प्रभाश के नाम से परिचित हो गए हैं बाहुबले के बाद प्रभाश की कुछ फिल्मों को हिंदी में डब कर रिलीज किया गया है अब प्रभाश को हिंदी फिल्मों में लाने की तैयारी चल रही है सुत्रों के मताबिक प्रभाश चाहते हैं कि बॉलिवुट में उनका आगास धमाकेदार हो कहा जा रहा है कि धूम सीरीज की चौते फिल्म से प्रभाश अपनी पारी शुरू कर सकते हैं इसमें रितिक रोशन भी होंगे प्रभाश और रितिक की जोड़ी कमाल कर सकती है